नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के 75 प्रतिशत स्थानीय को नौकरी के लिए सीएम Hemant ने झार नियोजन पोर्टल का किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Jharkhand विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में झार नियोजन पोर्टल का शुभारंभ किया है। श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग की ओर से बनाए गए झार नियोजन dot Jharkhand dot G O V dot in portal के माध्यम से सरकार नियोक्ता एवं रोजगार ढूंढ रहे अभ्यर्थियों को प्लेटफॉर्म देने का प्रयास करेगी। पोर्टल पर नियोक्ता अपने व्यवसाय एवं उससे संबंधित मानव बल के बारे में जानकारी साझा कर सकते हैं। रोजगार के लिए अभ्यर्थी रजिस्ट्रेशन कर आवेदन भी कर सकेंगे। बता दें, राज्य के बेरोजगार युवक युवतियों को स्थानीय स्तर पर रोजगार के अवसर प्रदान करने के उद्देश्य से Jharkhand सरकार द्वारा Jharkhand राज्य के निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम 2021 पारित किया गया है एवं अधिनियम के क्रियान्वयन से संबंधित नियमावली की अधिसूचना के बाद यह अधिनियम 12 सितंबर 2022 से संपूर्ण Jharkhand राज्य में प्रभावी है। यह अधिनियम वैसे सभी प्रतिष्ठान जो निजी क्षेत्र के हो एवं जहां 10 या 10 से अधिक कार्यबल कार्य कर रहे हैं उस पर लागू होता है। ऐसे सभी प्रतिष्ठानों को इस पोर्टल पर अपना निबंधन करवाना है। Jharkhand के मौसम में गुरुवार को जो बदलाव आया है वह 20 मार्च तक जारी रहेगा। मौसम विभाग ने 20 मार्च तक के लिए येलो अलर्ट जारी कर दिया है। इस दौरान आसमान में बादल छाए रहेंगे। तेज आंधी और मेघ गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। गौरतलब है कि प्रदेश के अधिकतम तापमान में गुरुवार को हुई बारिश के बाद तीन डिग्री की गिरावट आई है। वहीं राजधानी Ranchi का तापमान चार डिग्री सेल्सियस तक गिरा है। अब 20 मार्च तक यही स्थिति बनी रहेगी। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार बादलों का समूह Jharkhand की ओर बढ़ रहा है, जिसके कारण शुक्रवार और शनिवार को Ranchi, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, dumka, धनबाद, गिरिडीह आदि इलाकों में ओले गिरेंगे। एक अप्रैल से सभी सरकारी कार्यालयों में बायोमेट्रिक हाजिरी अनिवार्य। एक अप्रैल से सरकारी कार्यालयों में बायोमेट्रिक हाजिरी लगाना जरूरी होगा। Jharkhand सचिवालय सहित राज्य के सभी सरकारी कार्यालयों में एक अप्रैल 2023 से बायोमेट्रिक हाजिरी लगाना अनिवार्य होगा। कार्मिक प्रशासनिक एवं राजभाषा विभाग ने इस आशय की अधिसूचना जारी कर दी है। बताया जाता है कि सरकारी काम में पारदर्शिता और तेजी लाने के लिए यह काम किया जा रहा है। गौरतलब है कि कोरोना महामारी से पहले भी यही व्यवस्था लागू थी, लेकिन कोविड के समय संक्रमण की आशंका से बचने की खातिर ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था बंद कर दी गई थी। अगले आदेश तक कर्मचारी ने दैनिक उपस्थिति पंजी में मैनुअल तरीके से हाजिरी लगाई। अब 10 फरवरी 2023 को स्वास्थ्य विभाग ने मंतव्य दिया है, चूँकि अब Jharkhand में कोविड केस की संख्या नगण्य है, इसलिए ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था शुरू की जा सकती है।
Jharkhand को केंद्र से मिली पंद्रह सौ उनासी करोड़ की सौगात। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने Jharkhand को पंद्रह सौ उनासी करोड़ रुपए की योजनाओं की सौगात दी है। गौरतलब है कि उपयुक्त राशि प्रदेश में सड़क निर्माण योजनाओं में खर्च होगी। बताया जा रहा है कि जल्द ही Jharkhand को केंद्र की ओर से 1500 करोड़ रुपए की अन्य योजनाएँ भी मिलेंगी। बताया जाता है कि केंद्र ने छः आरओबी को Jharkhand में सेतु बाँध योजना के तहत स्वीकृति दी है। केंद्र सरकार द्वारा राज्य में जो छः आरओबी स्वीकृति की गई है, उनमें डाल्टनगंज से राजौर के बीच परियोजना की लागत तिरासी पॉइंट पाँच करोड़ रुपए है। वहीं रामगढ़ में गोला से चारू रोड के लिए चौंतीस पॉइंट नौ पाँच करोड़ रुपए है और देवघर के संथाली विलेज में तिरानवे पॉइंट छः चार करोड़ रुपए खर्च होंगे। Jharkhand में चलेंगे 175 बाइक एंबुलेंस। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने शुक्रवार को विधानसभा में जामताड़ा के कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी के सवाल के जवाब के क्रम में इसकी जानकारी देते हुए बताया है कि राज्य में पचहत्तर एंबुलेंस शीघ्र संचालित होंगी। साथ ही दुर्गम इलाकों में 175 बाइक एंबुलेंस की भी सेवा शुरू होगी, जिसके क्रय की प्रक्रिया पूरी की जा रही है। उन्होंने कहा है कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा 206 एंबुलेंस के क्रय हेतु जारी कार्यादेश के आधार पर Sanatan bus body builders private limited द्वारा 115 एंबुलेंस की आपूर्ति की गई है। इनकी जाँच के बाद 75 एंबुलेंस राज्य वेयर हाउस को हस्तांतरित कर दिया गया है, जिसे शीघ्र शुरू किए जाने की योजना है। इससे पहले इरफान ने पूछा है कि जब राजस्थान में 108 एंबुलेंस की सीबीआई जाँच चल रही है तो यहाँ और एंबुलेंस क्यों खरीदी जा रही है। Jharkhand की 10 में से एक महिला डिप्रेशन का शिकार। वर्ल्ड हेल्थ पार्टनर्स ने Jharkhand के आठ जिलों में मानसिक स्वास्थ्य व लिंग आधारित हिंसा पर कार्यशाला का आयोजन किया, जिसमें Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, रामगढ़, सरायकेला, dumka, सिमडेगा व खूंटी में सर्वे कराया गया। इसमें पाया गया है कि Jharkhand में कोरोना से प्रभावित लोगों व परिवारों में अवसाद सबसे ज़्यादा है। सर्वे के दौरान डब्ल्यूएचपी टीम स्वास्थ्य से संबंधित स्क्रीनिंग टूल के जरिए डेढ़ लाख लोगों तक पहुँची। सर्वे में शामिल 10 में से एक महिला और 14 में से एक पुरुष मानसिक समस्याओं से ग्रसित मिले। गृहिणियों में मानसिक स्वास्थ्य के मामले में सबसे अधिक मिले हैं, जबकि शहरी में 11 व्यक्तियों में से एक और ग्रामीण क्षेत्र में 14 में से एक व्यक्ति मानसिक रोग से ग्रस्त पाया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले सांसद संजय सेठ। Ranchi के सांसद संजय सेठ ने शुक्रवार को नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। इस मुलाकात के क्रम में सांसद ने उन्हें हाल की गतिविधियों से अवगत कराया। सांसद ने परीक्षा पे चर्चा से पूर्व बच्चों के लिए हुई ड्राइंग प्रतियोगिता से अवगत कराते हुए पुरस्कृत पेंटिंग को प्रधानमंत्री को दिखाया। प्रधानमंत्री ने बच्चों के द्वारा की गई पेंटिंग की खूब सराहना की है। सांसद ने हाल में ही खेल गाँव में संपन्न हुए सांसद खेल महोत्सव की जानकारी भी दी है और इससे संबंधित बुकलेट उन्हें भेंट किया। उन्होंने प्रधानमंत्री को बताया है कि इस खेल महोत्सव में पाँच हज़ार से अधिक खिलाड़ियों ने शिरकत की।
अन्य होली मिलन समारोह में हुए कार्यक्रम से भी सांसद ने पीएम मोदी को अवगत कराया और प्रधानमंत्री को बताया कि इस होली मिलन समारोह में सिर्फ श्री अन्न यानी मोटे अनाज से बने पकवान बनाए गए ताकि स्थानीय और छोटे किसानों व उनके उपज के प्रति लोगों की रुझान बढ़े। Cm Hemant ने नेतरहाट फील्ड फायरिंग पर लगाई है रोक। नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज के अवधि विस्तार पर रोक नहीं लगाने की बात महज अफवाह है। Cm Hemant सोरेन ने वर्ष 2022 में नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज को फिर अधिसूचित करने के प्रस्ताव को अस्वीकृत कर दिया था। अब यहाँ राज्य सरकार के निर्णय के बाद किसी तरह का सैन्य अभ्यास हजारों ग्रामीणों की भावनाओं को देखते हुए नहीं किया जाएगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आदेश के बाद वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे से अब तक तोपा अभ्यास बंद रहने एवं लंबी अवधि से हजारों ग्रामीणों के विरोध को देखते हुए एक्ट 1938 चैप्टर दो की कंडिका नौ के आलोक में नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज को फिर अधिसूचित करने के प्रस्ताव को राज्य सरकार द्वारा वर्ष 2022 में अस्वीकृत कर दिया गया था। राज्य सरकार के निर्णय के बाद किसी तरह का सैन्य अभ्यास नहीं किया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे सरजू राय। Jharkhand विधानसभा में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय के सवालों का जवाब नहीं दिया है। इस पर सरजू राय ने कहा है कि मुख्यमंत्री को ऐसे मंत्री को पद से हटा देना चाहिए। सरजू राय ने शुक्रवार को कहा है कि ऐसा लगता है कि सरकार ने स्वास्थ्य विभाग को छूटा सांड की तरह छोड़ दिया है। ये मुख्यमंत्री की बात भी नहीं सुनते। मुख्यमंत्री का आदेश नहीं मानने पर स्वास्थ्य मंत्री को तो मंत्रिमंडल से हटा देना चाहिए। बता दें, निर्दलीय विधायक सरजू राय ने मीडिया को बताते हैं कि उनका अल्पसूचित प्रश्न छठे नंबर पर था, सरकार ने उसका उत्तर नहीं दिया। श्री राय ने कहा है कि उन्होंने अध्यक्ष को बताया है कि मेरे सवालों का जवाब स्वास्थ्य विभाग नहीं दे रहा है। Jharkhand में 31 मार्च के बाद से नई प्लेसमेंट एजेंसी बेचेगी शराब। राज्य में अब 31 मार्च के बाद नई प्लेसमेंट एजेंसी शराब बेचेगी। राज्य में खुदरा शराब बिक्री को लेकर Jharkhand राज्य बीवरेज कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा खुदरा शराब बिक्री के लिए टेंडर आमंत्रित किया गया था। 14 मार्च टेंडर जमा करने की अंतिम तिथि निर्धारित की गई थी। पाँच हज़ार लीटर से अधिक पानी का किया उपयोग तो देना होगा पूरा बिल। अगर आप Ranchi शहर में रहते हैं और आपके घर में वाटर कनेक्शन है तो महीने में पाँच हज़ार लीटर से एक लीटर भी अधिक पानी का उपयोग आपने किया है तो आपको पूरे पानी के बिल का भुगतान करना पड़ेगा। बता दें, नगर विकास विभाग के सुड्डा द्वारा इस संबंध में Ranchi नगर निगम को दिशा निर्देश जारी किया गया। विभाग के इस आदेश के आलोक में निगम के टैक्स कलेक्टर अब नए सिरे से टैक्स की वसूली करने में लगे हुए हैं। वर्ष 2022 में राज्य सरकार द्वारा जारी नोटिफिकेशन को आधार बनाते हुए निगम के अधिकारियों ने कहा था कि हर परिवार को 5000 लीटर पानी मुफ्त दिया जाएगा।
Jharkhand में बड़े पैमाने पर शुरू होगी बहाली। राज्य में नियुक्तियों का रास्ता साफ होने वाला है। राज्य सरकार इस दिशा में काम शुरू कर दिया है। विभागों से रिक्त पदों की जानकारी जिला स्तर से मांगी गई है। सदन में गुरुवार को संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने विधायक लंबोदर महतो के एक प्रश्न पर बड़ा ऐलान किया है। बता दें, मंत्री श्री आलमगीर ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस आधारित स्थानीय और नियोजन नीति को सर्वसम्मति से विधानसभा से पारित कराकर राज्यपाल के माध्यम से भारत सरकार को भेजा गया। इस पर भारत सरकार को निर्णय लेना है। भारत सरकार से इस पर क्या निर्णय लेती है, हम लोग भारत सरकार के आदेश का इंतजार नहीं कर सकते। समय निकल जाएगा और नियुक्ति प्रभावित होगी। इसको ध्यान में रखकर सरकार ने कैबिनेट से नई नियुक्ति नियमावली पारित कराई है। Jharkhand में जैप पाँच के 40 पुलिसकर्मियों को फूड पॉइजनिंग। जैप पाँच की बी कंपनी मेस में पुलिसकर्मियों ने गुरुवार रात को रोटी, सेवई व आलू की सब्जी खाई। इसके कुछ ही देर बाद करीब 40 पुलिसकर्मियों को पेट में दर्द के साथ दस्त शुरू हो गई। पहले कैंप में ही उन लोगों को दवा देकर देखा गया, किंतु स्थिति नहीं संभली तो करीब 26 पुलिसकर्मियों को देर रात अढ़ाई बजे के बाद सदर अस्पताल लाया गया। इनमें से कई पुलिसकर्मियों को प्राथमिक उपचार कर दवा देकर अस्पताल से छुट्टी दे दी गई, किंतु गंभीर हालात वाले 18 पुलिसकर्मियों को अस्पताल में भर्ती कर सलाइन चलाई गई। सभी की हालत खतरे से बाहर है। लातेहार पुलिस ने टीपीसी के सब जोनल कमांडर कुलदीप को भेजा जेल। Jharkhand की लातेहार पुलिस को शुक्रवार को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने प्रतिबंधित नक्सली संगठन टीपीसी के सब जोनल कमांडर कुलदीप मेहता उर्फ विकेश को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। ये जानकारी एसपी अंजनी अंजन ने दी है। उन्होंने बताया है कि ये नक्सली पहले भाकपा माओवादी में शामिल था। सरेंडर करने के साल भर बाद ये जेल से निकला और टीपीसी में शामिल हो गया। लातेहार व बालूमाथ थाने में इसके खिलाफ कई मामले दर्ज हैं। गुमला में धान कूटने के दौरान मशीन में फंसा महिला का सिर। गुमला के घाघरा थाना क्षेत्र अंतर्गत दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है। दरअसल एक महिला धान कूटने वाली मशीन की चपेट में आ गई, जिससे महिला का सर धड़ से अलग हो गया और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। घटना के बाद ग्रामीणों ने इसकी सूचना घाघरा थाना को दी है, जिसके बाद थानेदार अमित कुमार चौधरी व एएसआई अभिषेक कुमार घटनास्थल पहुंचकर शव को बरामद कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बताया जा रहा है कि जिले के घाघरा थाना क्षेत्र के केंद्र टोली गांव की रहने वाली करीब 40 वर्षीय नहरी देवी शुक्रवार को गांव के ही धान कूटने वाले मशीन को बुलाकर घर के बाहर धान कुटवा रही थी। सीएम की प्रधान सचिव समेत दो आईएएस को अतिरिक्त प्रभार। Jharkhand सरकार के कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने अधिसूचना जारी की है। आदेश के अनुसार दो आईएएस अधिकारियों को उनके वर्तमान पदभार के साथ अतिरिक्त प्रभार दिया गया। वहीं एक प्रशासनिक अधिकारी का स्थानांतरण भी किया गया है। आदेश के अनुसार मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव के पद पर पदस्थापित उन्नीस सौ छियानवे बैच की आईएएस वंदना दादेल को मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है।
नौकरी के नाम पर छात्रों से लाखों की ठगी। Jharkhand के धनबाद जिले में नौकरी लगवाने के नाम पर सिटी सेंटर स्थित फ्यूचर ट्रैक इंस्टीट्यूट के दर्जनों छात्र छात्राओं से लाखों रुपए की ठगी हो गई है। सभी ने इसकी शिकायत धनबाद थाने में की है। इस मामले में पीड़ित छात्रा शिवानी ने बताया है कि वह फ्यूचर ट्रैक में पढ़ती थी। इंस्टीट्यूट के निदेशक रोशन कुमार ने बताया कि उन लोगों को अगर नौकरी करनी है तो वह डाटा एंट्री की नौकरी और आयुष्मान भारत में नौकरी लगवा सकते हैं। इस पर उन्होंने उन लोगों की तीन व्यक्ति रंजीत कुमार, चंदन कुमार और प्रीतम पांडे से मुलाकात करवाई। इसके एवज में छात्र छात्राओं से दस दस हज़ार रुपये के लिए भी लिए गए। पैसा देने के बाद किसी को एक माह तो किसी को दो माह काम करवाया गया, मगर किसी को भी सैलरी नहीं दी गई। गोमो जंक्शन पर हावड़ा राजधानी एक्सप्रेस से कटकर तीन लोगों की मौत। धनबाद जिले के गोमो स्थित नेताजी सुभाष चंद्र बोस गोमो जंक्शन पर शुक्रवार की रात बारह आठ जीरो एक अप हावड़ा नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस की चपेट में आने से तीन लोगों की मौत हो गई। समाचार लिखे जाने तक मृतकों की पहचान नहीं हो पाई है। उससे स्टेशन पर कार्यरत रेलकर्मियों, आरपीएफ तथा जीआरपी के अधिकारियों तथा जवानों के बीच खलबली मच गई। बता दें, जानकारी के अनुसार डाउन आसनसोल गोमो एमयू ट्रेन आठ बजकर तेईस मिनट पर गोमो स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या चार पर पहुंची। कुछ यात्री चलती ट्रेन में प्लेटफॉर्म संख्या चार की पूर्वी छोर पर उतर गए। वे लोग अप मेन लाइन पार करते हुए जा रहे थे। बाहरी राज्यों के नक्सली नेताओं के भरोसे Jharkhand में नक्सलवाद। Jharkhand में जितने में नक्सली संगठन सक्रिय हैं, उनके शीर्ष पर बाहरी नक्सल कमांडरों का कब्जा है। दूसरे राज्यों के इक्कीस नक्सली Jharkhand में वांटेड हैं। बाहरी नक्सलियों के Jharkhand में सक्रिय होने से यहां के ग्रामीण भी नाराज हैं। बता दें, Jharkhand में नक्सलियों के शीर्ष नेतृत्व पर अभी भी बाहरी राज्यों के नक्सल कमांडरों का वर्चस्व है। पश्चिम बंगाल, बिहार और छत्तीसगढ़ के नक्सली नेता Jharkhand के नक्सल कैडरों पर हावी हैं। Jharkhand के कुछ नक्सली कमांडरों को छोड़ दे तो अधिकांश कैडर और कमांडर की संगठन में कोई पूछ नहीं है। Jharkhand के नक्सली कैडर भी अंदर ही अंदर बाहरी लोगों से खफा हैं। वहीं दूसरे तरफ उनकी कार्रवाई को लेकर ग्रामीणों का भी आक्रोश उबल रहा है। विधायक इरफान अंसारी को हाई कोर्ट से मिली राहत। Jharkhand हाई कोर्ट से कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी को राहत मिली है। जस्टिस नवनीत कुमार की अदालत ने इरफान अंसारी के खिलाफ dumka के एमपी एमएलए कोर्ट में चल रही कार्रवाई पर रोक लगा दी है। वर्ष 2018 में छेड़खानी की शिकार हुई बच्ची की फोटो अस्पताल से वायरल होने के मामले में इरफान अंसारी के खिलाफ अदालत ने संज्ञान लिया था। वहीं वर्ष 2022 में आरोप गठन भी किया गया था। इसके खिलाफ इरफान अंसारी ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। इस मामले में इरफान अंसारी के खिलाफ जामताड़ा थाना में केस दर्ज किया गया था।
Jharkhand में अब पंचायत सचिव और महिला पर्यवेक्षिका भी लगा सकेंगे बाल विवाह पर रोक। पहले बाल विवाह पर रोक लगाने के लिए प्रत्येक प्रखंड में प्रखंड विकास पदाधिकारियों को बाल विवाह निषेध पदाधिकारी नियुक्त किया गया था। अब इसकी जिम्मेदारी जहां राज्य स्तर पर महिला एवं बाल विकास विभाग के सचिव को दे दी गई, वहीं अपने अपने क्षेत्राधिकार के अंतर्गत इसकी जिम्मेदारी पंचायत सचिवों और महिला पर्यवेक्षकों को भी देते हुए उन्हें बाल विवाह निषेध पदाधिकारी नियुक्त किया गया। बता दें, राज्य सरकार ने बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 को सख्ती से लागू करने तथा बाल विवाह रोकने में इस कानून को प्रभावी बनाने को लेकर यह निर्णय लिया है। महिला एवं बाल विकास विभाग ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। Jharkhand में बंद चार हजार छियानवे स्कूलों को दो माह में खोलने पर निर्णय लेगी सरकार। विधानसभा में बजट सत्र के दौरान शुक्रवार की दूसरी पाली में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए सात पॉइंट दो चार करोड़ रुपए का अनुदान मांग चर्चा के बाद ध्वनिमत से पारित हो गया। राजमहल से भाजपा के विधायक अनंत कुमार ओझा के कटौती प्रस्ताव पर सत्ता पक्ष व विपक्ष के विधायकों की चर्चा के बाद संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने सरकार का जवाब प्रस्तुत किया है। बता दें, मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि पिछली सरकार में 2016-17 में बंद किए गए चार हज़ार छियानवे स्कूल खोलने के लिए राज्य सरकार दो महीने के भीतर निर्णय लेगी। इसके लिए सभी जिलों के उपायुक्तों से रिपोर्ट तलब की गई है। विधानसभा में बीजेपी एमएलए शशि भूषण ने फाड़े अपने भाषण के पेज। विधानसभा में बजट सत्र के दौरान स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के अनुदान मांग पर चर्चा के दौरान बोलने के लिए केवल तीन मिनट मिलने पर पांकी से भाजपा के विधायक कुशवाहा शशिभूषण मेहता सदन में बिफर पड़े। उन्होंने सदन की कार्यवाही पर सवाल उठाते हुए चर्चा के लिए तैयार अपनी ड्राफ्ट कॉपी को भी फाड़कर सदन में फेंक दिया और बिना चर्चा में शामिल हुए बाहर निकल गए। इससे पहले विधायक शशि भूषण मेहता ने कहा है कि बचपन से सुनते आ रहे थे कि बड़ी मछली छोटी मछली को निगल जाती है। यह बात उन्हें सदन में भी दिखी। विधायकों की वेतन वृद्धि पर जल्द होगा फैसला। विधानसभा में बजट सत्र के दौरान मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने विधायकों के वेतन वृद्धि पर अपनी बात रखी है। उन्होंने कहा है कि वे विधानसभा अध्यक्ष के साथ बैठक कर विधायकों के वेतन वृद्धि सहित विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं पर जल्द निर्णय लेंगे। विधायकों के वेतन वृद्धि की मांग भवनाथपुर से भाजपा के विधायक भानु प्रताप शाही ने सूचना के माध्यम से उठाया था, जिसका समर्थन कांग्रेसी विधायक प्रदीप यादव और झामुमो के विधायक समीर मेहंती ने भी किया था। साहेबगंज जिले में कई जगहों पर ओलावृष्टि के साथ बारिश। साहेबगंज जिले में शुक्रवार की दोपहर मौसम का मिजाज बदल गया। आसमान में काले बादल छा गए, तेज गरज और ठंड हवाओं के साथ बारिश हुई। वहीं बारिश के साथ साथ कई क्षेत्रों में ओले भी गिरे। बारिश होने से तापमान में गिरावट आई और ठंड भी लगने लगे। बारिश होने से कुछ देर के लिए जनजीवन प्रभावित हो गया। बता दें, जिले का अधिकतम तापमान उनतीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि न्यूनतम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया।
वहीं बारिश होने से लोगों के चेहरे पर काफ़ी खुशी देखी गई। केवीके वैज्ञानिक डॉक्टर बीके मेहता ने बताया है कि जो फसल काट कर खलिहान में रखा है उनको नुकसान होगा, जो फसल पक गया है उनको नुकसान होगा। ओला गिरने से फसलों को नुकसान हुआ है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.